हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बनाने वाले हैं गोभी के पराठे, क्योंकि गोभियों का सीज़न चल रहा है। ठंड में इतनी सुंदर सुंदर गोभी आती है कि मन करता है बस इसके पराठे बनाते जाएं और खाते जाएं। तो चलिए आज बनाते हैं गोभी के पराठे, वो भी भरे भरे। तो सबसे पहले ले लेनी है हमें गोभी और उसके निकाल लेने हैं सारे डंठलों को अलग कर लेना है जो पत्ते वाले होते हैं। और इसे अच्छे से वॉश करने के बाद इसके जो पीसेस है बड़े बड़े वो ले लेने हैं। उसके बाद इसे अच्छे से कीस लेना है। हम कीसनी की हेल्प से इसे अच्छे से कीस लेंगे। देखिए हमने सारी गोभी को अच्छे से कीस लिया है। अब इसे हम रख देंगे साइड में और सबसे पहले ले लेंगे हम पराठे के लिए आटा, जिसमें हमने गेहूं का आटा ले लिया है। और साथ में डाल देंगे इसमें थोड़ा सा अजवाइन, थोड़ा सा डाल देंगे इसमें ऑयल हम, और अच्छा सा सॉफ्ट डो लगा लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी मिक्स करके हम सॉफ्ट डो बना लेंगे। अब इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। 5 से 10 मिनट के लिए हम इसे छोड़ देंगे। तब तक हम अपनी फीलिंग रेडी करेंगे। तो सबसे पहले पैन में ले लेंगे थोड़ा सा ऑयल, आधा चम्मच डाल देंगे इसमें ज़ीरा हम, साथ में थोड़े से डाल देंगे हम अदरक जिसे हमने बारीक बारीक कट कर लिया था। साथ में ही डाल देंगे हम बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अब इन दोनों को अच्छे से भून लेंगे सबसे पहले। अब डाल देंगे इसमें हम बारीक कटी हुई प्याज, इसे भी अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें डाल देंगे हम 1 चम्मच धनिया पाउडर और अच्छे से इसे भी भून लेंगे। अब ये सारी चीज़ें अच्छे से भून चुकी हैं। इसमें ऐड कर देंगे हम गोभी जिसे हमने अच्छे से कीस लिया था।
अब इसका सारा मॉइस्चर हट चुका है, तो इसमें ऐड कर देंगे हम थोड़ा सा नमक, ताकि जो बचा हुआ मॉइस्चर है वो भी हट जाए। 1 चम्मच यहाँ हम नमक डाल देंगे। साथ में डाल देंगे 1 चम्मच हम रेड चिली पाउडर यानी कि लाल मिर्च, आधा चम्मच डाल देंगे हम हल्दी। अब इन सबको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। अब गोभी हमारी अच्छे से सिक चुकी है, तो इसमें ऐड कर देंगे हम अमचूर पाउडर और थोड़ा सा हरा धनिया और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब बारी है पराठे बेलने की। तो सबसे पहले डो ले लेंगे और छोटी छोटी सी बॉल्स ले लेंगे। इसमें आटा लगा करके इसे पहले बेल लेंगे रोटियों के शेप में। अब इसके अंदर गोभी वाला मसाला रख देंगे और चारों तरफ से इसे अच्छे से फोल्ड कर लेंगे। थोड़ा सा सूखा आटा लगा करके इसे अच्छे से बेल लेंगे। अब हमारा पराठा अच्छे से बेल चुका है, इसे अब हम सेक लेंगे। अब इसे डाल देंगे हम पैन में। दोनों साइड से सबसे पहले हमें इसे सेक लेना है, फिर से इसे पलट लेंगे। अब इसे ऑयल लगा करके सेक लेंगे। आप ऑयल या घी दोनों को यूज़ कर सकते हैं। ऑयल को अच्छे से फैलाते हुए हमें दोनों साइड से इसे अच्छे से सेक लेना है।
अच्छे से साइड से भी सिकने के बाद हमारा पराठा अब अच्छे से सिक चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे और लीजिए हमारा gobhi ka paratha बनकर के बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो ऐसी ही मोर रेसिपी के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर हिट करें। Thank you.